सत्रह सौ नवासी एडी में प्राचीन शासन के फ्रांसीसी शासक किंग लुइस सोलहवें पर कर बढ़ाने के लिए बहुत दबाव था। प्राचीन शासन पद्धति में EstateGeneral की बैठक बुलाकर ही कर को बढ़ाया जा सकता था। फ्रेंच सोसाइटी के तीनों एस्टेट के प्रतिनिधियों को बैठक में उपस्थित होना होता था। मई सत्रह सौ नवासी में किंग लुइस सोलहवें ने EstateGeneral की बैठक बुलाने का निर्णय लिया। यह बैठक 1614 में EstateGeneral की पिछली बैठक के 200 वर्षों के पश्चात बुलाई गई थी। EstateGeneral में प्रथम एवं द्वितीय दोनों ही एस्टेट से 300 प्रतिनिधि शामिल हुए। तृतीय एस्टेट, जो कि नवोदित मध्यम वर्ग से मिलकर बना था, उसने 600 प्रतिनिधियों को भेजा। यह एस्टेट चालीस हजार पत्र ले गया, जिसमें महिलाओं, शिल्पकारों एवं कृषकों की आवश्यकताएँ प्रस्तुत की, जिन्हें हॉल में आने की अनुमति नहीं मिली थी। अपनी बड़ी संख्या के बावजूद तृतीय एस्टेट को पीछे खड़े रहना पड़ा, जबकि प्रथम एवं द्वितीय एस्टेट एक दूसरे के सामने बैठे थे। पहले एस्टेट को एक मत की अनुमति थी, जिसकी कुल संख्या तीन होती थी। इस बैठक में रूसो के सामाजिक अनुबंध से प्रेरित होते हुए तृतीय एस्टेट ने EstateGeneral के प्रत्येक सदस्य के लिए एक मत की मांग की। इसमें प्रथम तथा द्वितीय एस्टेट दोनों को 300 मत मिले तथा तृतीय एस्टेट को 600 मत मिले। किंग लुइस सोलहवें ने तृतीय एस्टेट की मांग को अस्वीकार कर दिया।
तथा उन्हें EstateGeneral से बाहर जाने के लिए बाध्य कर दिया। अगले महीने तृतीय एस्टेट वर्सलीज में टेनिस कोर्ट में इकट्ठा हो गया तथा अपने आप को राष्ट्रीय सदन अथवा नेशनल असेंबली घोषित कर दिया तथा प्रसिद्ध टेनिस कोर्ट शपथ ली। टेनिस कोर्ट शपथ ने तृतीय एस्टेट की मांगों के आधार पर फ्रांस के लिए एक नया संविधान बनाने का वायदा किया, जिसका नेतृत्व कुलीन मिराबियो तथा धर्माचार्य अब्बे सिवेज ने किया। इस दौरान पूरे वर्सलीज में खलबली थी। ब्रेड की कीमतें बहुत अधिक बढ़ गई थीं तथा महिलाओं ने जमाखोरों तथा दुकानदारों पर हमला करना आरंभ कर दिया था। विद्रोह और भी हिंसात्मक बन गया था तथा विद्रोहियों ने Bastille के महल पर आक्रमण कर दिया तथा वहाँ पर बंद राजनीतिक कैदियों को मुक्त कर दिया। कुछ ही दिनों में फ्रांस के ग्रामीण क्षेत्रों में किसानों एवं कृषकों ने यह अफवाह सुनी कि धनी जमींदार उनकी फ़सल तथा खेत को नष्ट करना चाहते हैं। उन्होंने हथियार लिए तथा स्थानीय जागीरों पर आक्रमण किया। जमींदार तथा उनके परिवार देश छोड़कर भागने के लिए बाध्य हो गए। किंग लुइस सोलहवें भयप्रद परिस्थितियों के दबाव में राष्ट्रीय सदन को एक वैधानिक संगठन मानने के लिए बाध्य हो गए। इस प्रकार आम लोगों की क्रांति का प्रभाव सबके सामने आया।